लोक्सभा चुनाब 2024 के नतीजों ने सभी को चौका दिया एक तरफ इंडिया गटबंधन यूपी में बीजेपी को मात देता नजर आया तो वहीं बीजेपी को भारी भरकम नुकसान देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश में उठाना पड़ा इसी बीच योगी आदित्यनात को लेकर नरेंद्र मोधी ने सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट लिखा अब योगी को लेकर मोधी ने क्या लिखा यह हम आपको बताएंगे लेकिन सबसे पहले जान लीजे कि उत्तर प्रदेश में बीजेपी को कितना बड़ा नुकसान पहुँचा है यूपी की स्टी लोकसभा सीटों में से एंडिये को 36 सीटे मिले इसमें बीजेपी को 33, 2 R&D की सीटे और एक अनुप्रिया पटेल की सीट वहीं अकेले समाजबादी पार्टी एंडिये ही नहीं बलकि बीजेपी पर भी भारी नजर आई समाजबादी पार्टी ने 47 सीट पर जीत दर्ज की है तो वहीं कॉंग्रेस ने सिफ राई बरेली और अमेठी नहीं बलकि 4 और सीटों पर भी कबजा जमालिया है कॉंग्रेस ने 6 सीटों पर जीत दर्ज की है यानि कुल मिलाकर 43 सीट इंडिया घटबंदन के पाले में जा जुकी है अब यूपी की नतीजों के बाद सवाल ये कि क्या यूपी में योगी मोदी का जादू काम नहीं कर पाया या खिलेश और राहुल की जूड़ी कमाल कर गई या फिर कारण कुछ और ही है या फिर उत्तर प्रदेश में बड़ा खेल हो गया है यूपी में बीजेपी के बड़े बड़े दिगजों को हार का सामना करना पड़ा और सबसे ज्यादा चर्चा है अमेठी से इस्मृती इरानी की हार की 2019 लोगसभा चुनाफ के मुकाबले कम मार्जिन से होने वाली वरार्सी से नरेंद्र मोदी की और लखनव से राजनाद सिंग की जीत पर भी खूब चर्चा चल रही है वहीं यूपी में साइकिल फर्राटे से दौरती नज़र आई सवाल ये कि क्या लोगसभा चुनाफ का असर यूपी 2027 विधानसभा चुनाफ पर भी रहसर आएगा इन तमाम सवालों पर चर्चा लगातार चल रही है इसी बीच नरेंद्र मोधी ने योगी आदित्यनाथ को लेकर सोशल मीडिया प्लेटफर्म एक्स पर एक पोस्ट लिख दिया नरेंद्र मोधी ने लिखा उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री को जनम दिन की हारदिक शुब कामना है वो यूपी की प्रगती और गरीबों और वन्चितों को सशक्त बनाने के लिए काम कर रही है मैं आने वाले समय में उनके लंबे और स्वस्त जीवन की कामना करता हूँ बता दे कि आज यानी पांच जुन को योगी आदित्यनाथ का जिनम दिन है नरेंद्र मोधी में पोस्ट कर योगी आदित्यनाथ को बधाई दी लेकिन यूपी में हुए नुकसान पर ये चुपी बड़े सवाल खड़े कर रही है सबसे हरानी की बात तो ये आयोध्या वाली फैजबाद सीट से भी बीजेपी को शर्मनाख हार का सामना करना पड़ा और सपा के अब देश पर साथ की जीत हुई अब इन नतीजों पर आपकी कहराए हैं ये हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताए विरूरीपोर्ट जुपिता